अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज के इस वीडियो के अंदर अगेन हम फिर से टेक्नो की कैमन सीरीज़ की एक और ब्रांड न्यू अपकमिंग डिवाइस के ऊपर बात करने वाले हैं। इस चैनल के ऊपर तकरीबन 4 दिन पहले मैंने टेक्नो कैमन सीरीज़ की एक ब्रांड न्यू अपकमिंग डिवाइस के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, जिसके अंदर हमने टेक्नो कैमन 18P device के ऊपर बात की थी। बेसिकली टेक्नो की तरफ से कैमन सीरीज़ की 3 ब्रांड न्यू डिवाइसेस लॉन्च होने वाली हैं। इस सीरीज़ की जो सबसे लोएस्ट वेरिएंट वाली डिवाइस होगी वो tecno camon 18 होगी। फिर इसका एक अपग्रेडेड वर्जन आप लोगों को tecno camon 18P के नाम से देखने को मिलेगा और फिर इसका भी एक अपग्रेडेड वर्जन होगा जिसका नाम होगा tecno camon 18 premier. जैसे कि आप लोगों को Tecno Camon 17 Premier, Tecno Camon 16 Premier भी देखने को मिला है, सेम इसी तरह tecno camon 18 premier भी आप लोगों को बहुत ही जल्दी पाकिस्तान के मार्केट में देखने को मिलने वाला है। ये टेक्नो की कैमन सीरीज की top of the lineup specification वाला स्मार्टफोन होने वाला है और आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करने वाले हैं। इसके डिज़ाइन को देखेंगे कि इस बारी टेक्नो ने क्या डिज़ाइन को इंप्लीमेंट किया गया है, क्या स्पेसिफिकेशंस आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को गिम्बल कैमरे की सपोर्ट प्रोवाइड की गई है, सो कैमरा लवर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी अपग्रेड होने वाली है। उसके अलावा G96 का चिपसेट प्रोवाइड किया गया है और इसके अलावा भी बहुत ही ज़्यादा क्रेजी स्पेसिफिकेशंस इस डिवाइस के अंदर इस बार इंक्लूड की गई हैं। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, आप लोगों को वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है। अगर वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को एक लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो ही सब्सक्राइब करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन आइकन हो जाएगा, उसको जरूर ऑल पर कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस के सब नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं जैसे हम चैनल पर कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। वेल दोस्तों, अगर हम इस डिवाइस के डिस्प्ले के ऊपर बात करें तो इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को 6.7 इंचेस का डिस्प्ले ऑफर होने वाला है, जो कि 1080p pixel resolution के साथ एक फुल HD+ display panel के साथ आएगा। एंड यहाँ पर जो पैनल यूज़ किया गया है वो AMOLED है। ये पैनल 120 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट करता है, जो कि इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। ऑल्दो इस डिवाइस के स्क्रीन डिज़ाइन के बारे में अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि स्क्रीन डिज़ाइन क्या होगा, बट मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर आप लोगों को सेंटर पंचोल स्क्रीन डिज़ाइन की देखने को मिलेगा और इस सेंटर पंचोल स्क्रीन डिज़ाइन के अंदर आपको आपका सेल्फी कैमरा मिलेगा जो कि 32 मेगापिक्सल का होगा। तो यहाँ पे सेल्फी को भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया गया है। नॉर्मली आप लोगों को 16 मेगापिक्सल तक की बजट रेंज के अंदर सेल्फीज मिल रही होती हैं, बट इस डिवाइस के अंदर 32 मेगापिक्सल तक का आपको उनका सेल्फी कैमरा मिलने वाला है। और क्योंकि इस डिवाइस के अंदर AMOLED display लगाया गया तो हम एक्सपेक्ट कर सकते थे कि यार इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की सपोर्ट मिलती, बट ये device side mounted fingerprint scanner की सपोर्ट के साथ आ रही है। सो इस चीज़ के ऊपर थोड़ा बहुत हमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बाकी इस डिवाइस का आप लोग बैक डिज़ाइन देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत निकल के आया है। एंड यहाँ पर जो कैमरास के मॉड्यूल्स हैं वो आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन रखा गया है इसके कैमरास मॉड्यूल्स का। एंड ट्रिपल कैमरास की सपोर्ट प्रोवाइड की गई है। और भाई इस डिवाइस के अंदर कैमरास की गेम ऑन है, क्योंकि इस डिवाइस के अंदर कैमरास के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया गया है। और आप लोगों को पता है कि अगर आप लोगों ने टेक्नो के डिवाइस को ऑलरेडी यूज़ किया है कि टेक्नो टाइवोस टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करवा चुका हुआ है, और इसको यहाँ पे यूज़ करते हैं टेक्नो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आप लोगों को पिक्चर्स क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा होता है अपने कैमरास के अंदर। सो इसके अंदर टेक्नो की टाइवर्स टेक्नोलॉजी को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर दिया गया और भी ज़्यादा बूस्टअप कर दिया गया, जिसकी वजह से आप लोगों को और भी ज़्यादा अच्छी क्लिकिंग इमेजेस देखने को मिलने वाली है। खैर बैक पे आपको मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल का प्रोवाइड किया गया है जो कि वाइड का है। इसी के साथ एक दूसरा कैमरा लगाया गया है जो कि 8 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप का कैमरा है। 5x तक का आप लोगों को ऑप्टिकल जूम प्रोवाइड करेगा और I think 30x या 60x तक का आप लोगों को ये डिजिटल जूम भी प्रोवाइड करेगा, जैसे कि हमें इन्फिनिक्स की 0X Pro device के अंदर देखने को मिला है। बाकी जो एक कैमरा रह गया ना भाई इसके अंदर, वो 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल का कैमरा है और इस कैमरे के अंदर आप लोगों को गिम्बल कैमरे की सपोर्ट प्रोवाइड की गई है। अब गिम्बल कैमरा बेसिकली क्या काम करता है, ये हमने टेक्नोलॉजी इससे पहले वीवो के स्मार्टफोन के अंदर देखी है। अब आप जब नॉर्मल स्मार्टफोन से अपनी वीडियोस वगैरह बना रहे थे ना, ज़्यादा वीडियोस के अंदर हेल्पफुल करने वाली है। तो आप अगर अपने हैंड्स वगैरह के अंदर हल्का फुल्का शेक भी आएगा ना तो वो वीडियो के अंदर भी शेक नजर आएगा। बट जो गिम्बल्स होते हैं उनकी खासियत ही यही होती है कि गिम्बल्स उस शेक को ऑब्जर्व कर लेते हैं और आप लोगों को एक स्टेबल वीडियोग्राफी की जो वीडियो है वो आउटपुट देखने को मिल जाती है। सो ये फीचर काफ़ी ज़्यादा एक इंटरेस्टिंग है और पर्सनली मैं चेक करना चाहता हूँ कि भाई ये फीचर टेक्नो के डिवाइस के अंदर कैसा काम करता है। और टेक्नो क्योंकि बजट सेगमेंट के अंदर आप लोगों को डिवाइस प्रोवाइड कर रहा होता है तो I guess ये डिवाइस आप लोगों को कुछ 45 to 50K के राउंड अबाउट पाकिस्तान के मार्केट में देखने को मिलने वाली है। और अगर ये भाई इस प्राइस टैग के ऊपर लॉन्च हो जाती है ना तो ये पाकिस्तान के मार्केट में बहुत ही जल्दी तबाही मचाने वाली है। और इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को 8 GB की रैम मिलने वाली है, साथ 128 GB की स्टोरेज को यूज़ किया गया है। एंड जो चिपसेट लगाया गया है वो खासतौर पर गेमर्स के लिए भी एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा चिपसेट है। और मैं बात कर रहा हूँ मीडियाटेक के Helio G96 के चिपसेट की। मीडियाटेक की तरफ से न्यूली लॉन्च चिपसेट है ये वाला और इसके अंदर आप लोगों को काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस मिल जाती है। और मैं तो ये कहूँगा कि भाई गेमर्स के लिए ये डिवाइस एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी पैकेज के साथ आने वाली है कि AMOLED display भी दिया गया है, 120 हर्ट्ज का एक हाई रिफ्रेश रेट भी दिया गया है, 8 GB की रैम, 128 GB की स्टोरेज और साथ आप लोगों को G96 का चिपसेट दिया गया है जो कि आप लोगों को काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने वाला है। इवन मैं यही कहूँ कि आप लोगों को बहुत ही अच्छा और स्टेबल गेमिंग एक्सपीरियंस इस डिवाइस के अंदर देखने को मिलने वाला है। UI की बात की जाए तो इसके अंदर आप लोगों को टेक्नो की कस्टम UI iOS 8.0 की सपोर्ट मिलेगी। एंड्रॉइड 11 का लेटेस्ट वर्जन आप लोगों को देखने को मिलेगा। ऑल्दो कुछ डिवाइसेस के अंदर आप एंड्रॉइड 12 की भी वर्जन लोड आउट होना शुरू हो चुके हुए हैं। इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को 4750 mAh की बैटरी मिलने वाली है। इसी के साथ 33 वोल्ट के पावर ब्रिक को कंफर्म किया गया है। सो भाई इस ओवरऑल स्पेसिफिकेशंस के साथ tecno camon 18 premier बहुत ही जल्दी पाकिस्तान के मार्केट में लॉन्च होने वाली है। लॉन्च डेट के बारे में अभी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है। अगर एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात की जाए तो शायद नवंबर के एंड या फिर दिसंबर के स्टार्टिंग मंथ के अंदर आप लोगों को स्टार्टिंग डेट्स के अंदर ये डिवाइस कहीं पाकिस्तान के मार्केट में देखने को मिल जाए।
आप लोगों को ये डिवाइस कैसी लगी आज की वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। होपफुली आप लोगों को वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो ही सब्सक्राइब करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन आइकन शो हो जाएगा, उसको आगे ज़रूर ऑल पे कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँ जैसे हम चैनल पर कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करती हैं। अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।